तो आज हम बात करेंगे कि baby lovely inu coin को आप कैसे खरीद सकते हो, खरीदना चाहते हो तो सबसे पहले इसकी प्राइवेट प्री सेल चलने वाली है 20 सितंबर से। सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा खरीदने को लेके, लेकिन एक नई चीज़ यहाँ पे ये है कि ये भी एक ऐसे विज़न के साथ ये टोकन आया है जैसे लवली इनू आया था, लेकिन लवली इनू का जो विज़न है वो है एक डॉलर का विज़न, ठीक है, वो भी इस साल के एंड तक। और इनका जो विज़न है वो विज़न अचीव हो सकता है, ज़्यादा बड़ा बड़ा तो है लेकिन अचीव हो सकता है छः महीने में, ठीक है। इस प्राइस से zero point zero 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 one dollar से लेके ये इस प्राइस तक पहुंचा देंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन डॉलर तक। तो इस प्राइस तक ये पहुंचा देंगे छः महीने में और इनका ये टारगेट है। इसी विज़न के साथ आया है baby lovely inu coin. और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि इसको ख़रीदना कैसे है। आप में से बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं कि इसको ख़रीदना कैसे है। इसको ख़रीदने के लिए लिस्टिंग अभी नवंबर में होंगी, अभी अक्टूबर में प्री सेल चलेगी, अभी 20 सितंबर से प्राइवेट प्री सेल शुरू हो रही है। तो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले प्री सेल को लेकर डिटेल्स हैं यहाँ पे, ठीक है। प्राइवेट प्री सेल चलेगी, सबसे पहले प्राइवेट प्री सेल चलेगी 20 सितंबर से लेके 30 सितंबर तक, ठीक है। इस प्राइवेट प्री सेल के अंदर जो प्राइस रहेगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। इस प्राइवेट प्री सेल के अंदर जो प्राइस रहेगा यहाँ पे है, ठीक है, ये टोकन का प्राइस रहेगा। और लिस्टिंग जब होगी ना, लिस्टिंग के टाइम पे इस टोकन का प्राइस इतना होगा, ठीक है। तो आपको प्रॉफिट होगा लिस्टिंग के टाइम पे। तो पहली चीज़ तो आप इस टोकन को इस प्राइवेट प्री सेल में ख़रीद सकते हो जो कि दस जो कि 20 सितंबर से लेके 30 सितंबर तक चलेगी, ठीक है। पहला स्टेप तो खरीदने का ये है। इसके बाद 1 अक्टूबर से चलेगी पब्लिक प्री सेल, उसकी डिटेल मैं आपको बता देता हूँ। और पब्लिक प्री सेल चलेगी 1 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक, कई राउंड चलेंगे सेल के। देखो 20 सितंबर से 30 सितंबर से तक प्राइवेट सेल चलेगी, उसमें आप खरीद सकते हो। और यहाँ पे है अक्टूबर में पूरे 30 दिन अक्टूबर में सेल चलेगी। पहली राउंड चलेगा अक्टूबर में, पहला राउंड जो सेल का चलेगा पब्लिक सेल का वो है यहाँ पे आप देख सकते हो 1 से 10 अक्टूबर तक चलेगा। टोकन का प्राइस इस सेल में रहेगा इतना, यहाँ पे प्राइस समेत बता रहा हूँ, 1 से 10 अक्टूबर तक चलने वाली प्री सेल में प्राइस इतना रहेगा। 11 से 20 अक्टूबर को दूसरा राउंड चलेगा प्री सेल का और इसमें प्राइस इतना रहेगा, ठीक है। और तीसरे राउंड की अगर हम बात करें 21 से 30 अक्टूबर तक जो प्राइ प्री सेल चलेगी उसमें प्राइस इतना रहेगा। तो तीन राउंड अक्टूबर में प्री सेल के चलेंगे, ठीक है। प्राइवेट प्री सेल सितंबर में 10 दिन अब चलेगी और 10 10 10 तीन बार 10 10 दिन चलेगी अक्टूबर में, पूरा अक्टूबर का महीना भी सेल रहेगा। अब नवंबर की बात कर लेते हैं। नवंबर शुरू होगा, नवंबर में यहाँ पे 1 से 7 नवंबर को है क्राउड सेल, ठीक है। तो ये भी एक सेल चलेगी और इसमें जो प्राइस रहेगा टोकन का वो इतना रहेगा। तो प्राइस आप देख रहे हो प्राइस वेरी करता जा रहा है। तो चार सेल हो गई, एक से सात अक्टूबर नवंबर तक सेल चलेगी और एक्सचेंज पे जो लिस्टिंग्स होंगी इसकी बेबी लवली की वो 10 से 15 नवंबर को होंगी और ये प्राइस रहेगा जब लिस्टिंग होगी। तो कितना ज़्यादा प्रॉफिट आपको होगा, मतलब आप प्राइवेट प्री सेल में ख़रीदते हो तो। बाकी आप खुद से भी इस टोकन के ऊपर रिसर्च कर लेना। अभी जो इसकी है प्राइवेट प्री सेल 20 सितंबर से शुरू हो रही है और यही एक तरीका है इसको ख़रीदने का। लिस्टिंग इसकी नवंबर में होंगी। नवंबर पे कहाँ कहाँ लिस्टिंग करेंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, इनके रोड मैप में इन्होंने बताया है। तो कॉइन गेको के ऊपर लिस्टिंग करेंगे, कॉइन मार्केट कैप यहाँ पे देख सकते हो। और एक्सचेंज जो लिस्टिंग होगी Binance का भी नंबर आएगा, कॉइन बेस का भी नंबर आएगा, तो काफ़ी एक्सचेंज का नंबर आएगा। और छः महीने में इनको प्राइस इतना करना है जितना इन्होंने बताया हुआ है। तो मुझे लगता है कि एक अच्छा चांस है। ये भी लवली इनू को टक्कर देने आया है, बिल्कुल लवली इनू को टक्कर का है, लेकिन लवली इनू का जो विज़न है वो काफ़ी बड़ा है, वन डॉलर का, और ये विज़न मुझे लगता है अचीव हो सकता है और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स baby lovely inu को मिल सकता है। तो बेबी बेबी लवली को ख़रीदने का भी यही तरीका है, एक तो आप प्राइवेट प्री सेल में ख़रीद सकते हो और बाकी अक्टूबर में जो प्री सेल चलेंगी तीन राउंड की उसमें ख़रीद सकते हो, और जो नवंबर में सेल चलेगी उसमें ख़रीद सकते हो। फिर लिस्टिंग होगी तो लिस्टिंग पे जो प्राइस होगा वो मैं आपको बता चुका हूँ। तो अभी बेबी लवली को ख़रीदने का मौका सिर्फ प्री सेल में है। अभी एक डेढ़ महीने सिर्फ सेल्स चलेंगी, प्री सेल चलेंगी और उसी में आप ख़रीद सकते हो। अब आपको डिपेंड करता है आपको किस में ख़रीदना है, प्राइवेट प्री सेल में ख़रीदना है या अक्टूबर में चलने वाली तीन राउंड की सेल्स में ख़रीदना है। तो आप खुद डिसाइड कर लो और खुद से भी आप रिसर्च कर लेना बेबी लवली पे। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि बेबी लवली को कैसे ख़रीदना है। और ये जो विज़न है देखते हैं अचीव छः महीने में होता है या नहीं होता है। तो आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।